एसलाम अलेकूम प्यारे स्टूडेंट्स, तो आज का जो हमारा टापिक है वो है sp3 hybridization जो previous topic से related है hybridization उसकी type में हमने सबसे पहले क्या लिखा था sp3 hybridization तो आज हम sp3 hybridization को explain करेंगे उसकी example भी देंगे तो आप मतवज्य होकर सुनें क्यूंकि इसमें बहुत सारे mcqs चुपे हुए हैं तो आते हैं इसको define करते हैं sp3 hybridization क्या है तो sp3 hybridization जो है वो mixing of 1s and 3p orbitals in 1s orbital and 3r 3p orbital to give Q 4 equivalent hybrid अर्बिटाल्ज आफ आफ सेम शेप एंड इनर्जी क्या होता है sp3 hybridization में mixing of 1s and 3p orbitals to give 4 equivalent hybrid orbitals of same energy and shape ठीक है कि जब 1s और 3p orbital आपस में mix up होते हैं तो आपको hybrid orbital मिलते हैं कितने 4 उन सब की size भी सेम होती है shape भी सेम होता है और energy भी सेम होती है equivalent होते हैं ठीक है तो आते हैं example की तरफ अब तो example जो है सबसे पहले example हमारी CH4 यानि methane ठीक है तो methane में carbon central item है तो उसकी hybridization हम मालूम करेंगे तो उससे पहले हम उसकी electronic configuration वो करते हैं electronic configuration के लिए हमें atomic number की पता होना चाहिए atomic number क्या है carbon का 6 है तो उसकी electronic configuration ground state में 1s2, 2s2 and 2p2 हो जाएगी ठीक है यह कौन सी state है ground state carbon की लेकिन जब वो excited state में जाता है तो एक electron इससे p में transfer होता है ऐसा 2s से तो excited state में electronic configuration हो जाएगी 1s2, 2s1 and 2p3 ठीक है यह कौन सी state है excited state ठीक है अब हम structure draw करते हैं इसकी orbitals की 2s and 2p ठीक है तो एस orbital जो है वो spherifical in shape होते हैं 2s ठीक है और p orbital जो होते हैं धंबल shape होते हैं यह तीन p orbitals होगे px, py and pz यह 3p orbitals होगे ठीक है तो जब यह आपस में mix up होंगे तो क्या बन जाएंगे सब same shape और same energy के आपके पास for hybrid orbitals आ जाएंगे ठीक है और इनका common name क्योंके अब यहां पर differentiate नहीं कर सकते कौन सा s है और कौन सा p है तो इनका common name हम दे देंगे यह sp3 hybrid orbitals ठीक है टोटल कितने बने 4 यह एक s और 3p orbitals जब आपस में mix up होते हैं तो वो sp3 hybridization कहलाती है ठीक है नाम किस पर देंगे कितने s और कितने p orbital आपस में mix up होते हैं hybridization ठीक है तो उस पर हम नाम दे देंगे उसे hybridization को तो यहां पर 1s और 3p orbitals mix up होते हैं ठीक है तो अब आते हैं हम इनका methane का structure ड्रा करते हैं तो इसको मैं साफ कर लेता हूँ ठीक है तो आप देखें carbon central item है उसके यह चार hybrid orbitals हो गए यह एक एक electron इन में होगा तो यह एक एक hydrogen के 1s orbital के साथ sigma band formation कर लेंगे यह hydrogen का है hydrogen का ठीक है तो hydrogen के 1s orbital के साथ linear head to head overlapping की है और क्या बनाए है चार sigma band with 4 hydrogen atoms के साथ ठीक है तो अगर हम यहाँ पर bond length देखें तो bond length जो है CH की यह तक्रीबन 1.10 एक्सराम होगी ठीक है अक्सर बुक में 1.09 है लेकिन recent studies नहीं इसको 1.10 एक्सराम शो किया हुआ है ठीक है और अगर हम bond angle देखें ठीक है इन उनके दर्म्यान तो यह 109.5 डिग्री है ठीक है अब आते हैं इसके characters की तरफ के S character कितने होंगे और P character SP3 hybridization में तो SP3 hybridization में क्या है एक S और 3 P तो आप अगर percentage निकालें ठीक है यहनि 4 orbitals बनेंगे तो इनकी 1 by 4 multiply 100 तो यह 25% S character होंगे ठीक है और 75% P characters होंगे ठीक है तो आपके पास अब यह characters आ गए इसके इलावा अगर हम इतीन की तरफ जाएं इतीन की तरफ जाएं तो वहां पर हम बाकी तो उसी तरह characters होंगे S or P characters bond length CH bond angle भी वही carbon carbon bond angle ठीक है यह bond angle यह bond angle यह सब 109.5 degree होंगे ठीक है यह bond length यह bond length CH bond length सब कितनी होगी वही 1.10 एंक स्टाम लेकिन CC bond length ठीक है यह one pointer 54 एंक स्टाम होगी ठीक है बाकि उसी तरह शेप होगा अब आते हैं कुछ और molecules जिन में SP3 hybridization होती है तो एक example और पढ़ लेते हैं ताकि आपका concept clear हो जाए SP3 hybridization में तो ammonia हम लेते नहीं ठीक है प्यारे बचों तो ammonia में देखें हमें पता है nitrogen पर एक lone pair of electron भी होता है outermost shell में तो अगर इसकी central हमारे पास जो atom है वो nitrogen है तो nitrogen की electronic configuration देखें तो 1s2 2s2 and 2p3 ठीक है 7 total electron होते हैं तो outermost shell में 5 electrons हो गए ठीक है तो अब यह half field है already तो अब यहां से electron वो नहीं होगा तो outer most shell में जो है एस complete field है दो electron है उसके उपर ठीक है और जो 2p है उसके पास 3 electron है तो अब यह अगर हम hybridization देखें तो हमारे पास P3 hybridization सिग्मा बांड के उपर लेकिन second जो rule था hybridization के लिए कि कौन से arbitral hybridization में जाएंगे तो उसमें हमने लिका था कि complete field outer most shell जिनके पास lone pair of electron जिन आर्बिटाल के पास होंगे तो वह भी hybridization में हिस्सा लेंगे वह भी hybridized होंगे उनकी भी जो size और shape और energy होगी after hybridization सबकी equivalent हो जाएगी तो वह sigma band formation में हिस्सा ले या न ले लेकिन जब lone pair of electron हो उनके पास तो वह hybridization में जाएंगे तो यह 2s हो गए और यह 3p orbitals हो गए तो यह after hybridization सबकी क्या हो जाएंगी same shape and same size तो four hybrid orbitals तो यह भी nitrogen की ammonia में क्या हो जाएगी sp3 hybridization हो जाएगी और sp3 hybrid orbitals आपको मिल जाएंगे four ठीक है तो अगर हम structure ड्रा करें nitrogen की ammonia में तो यह उसके लॉन पेर आफ एलेक्ट्राम यानि ठीक है और यह उसके बाकी तीन sp3 hybrid orbital जो hydrogen के साथ सिग्मा बांड बना लेंगे ठीक है तो आपको NH3 अब यहां पर बांड एंगल थोड़े से distorted हो जाते हैं 109.5 डिगरी से क्या हो जाते हैं लेस हो जाते हैं 107.5 डिगरी पर आ जाते हैं वो किस वज़ा से वो ड्यू टू लोन पेर आफ एलेक्ट्राम हमने वेलेंशल एलेक्ट्राम पेर रिपल्शन थियोरी में पहले ही पड़ा था तो उसकी वज़ा से यह distortion हो जाती है बांड एंगल की ठीक है तो यह वान पाइंट यह 107.5 डिगरी की बांड एंगल हो जाते हैं और यह बांड एंगल कंपेरिजन में कोई क्वेस्चन हो कोई कंफ्यूजन हो आपके माइंड में एबाउट एस पे त्री हैप्रिडाइजेशन तो आप कमेंड बाग में पूछ सकते हैं इसके लावा फेस्बुक का पेज भी है हमारा बाइद नेम आफ कमेस्ट्री कंसेप्ट्स तो उसका लिंक कर सकते हैं हमें और क्वेस्चन भी पूछ सकते हैं